बिहार जारकंड का क्यात एवं वान्चित नसकली प्रभास भुहिया और प्रेम भुहिया ने किया आत्म समरपण उसके उपर जारकंड सरकार ने 15 लाख रुपे का एनाम खोशित कर रखा था उसे पुलिस दौरा गिरफतार कर लिया गया है बिहार सरकार ने उसके उपर 25,000 रुपे का एनाम खोशित कर रखा था प्रेम भुहिया भात्पा माववादी के रीजनल कमिटी का सदस्य है पुलिस को लंबे अर्से से उसकी तलाश थी उप्त नसकली ने गया के रामपुर्थाना छेत्र इस्थित सीरपीएफ 149 भी बिटालियन के मुख्याले ब्रांगण में सीरपीएफ के कमांडेंट कुमार मयंग एवं गया के वरिय पुलिस अधिक्षक आशिश भारती के समक आत्म समर्पण किया जहां अधिकारियों ने उसे पुष्प गुछ दे कर स्वागत किया इस समंद में गया कि वरिय पुलिस अधिक्षक आशिश भारती ने कहा कि बिहार पुलिस 66 सीमा बल, CRPF और कोबरा बिटालियन के दवाब में कुक्यात नकसली प्रेम भुहिया ने के समक्ष आत्म समर्पण किया है आत्म समर्पण के दर्मियान प्रेम भुहिया ने अपने साथ एक राइपल और 925 जिन्दा कार्तू समर्पित किये हैं उन्होंने बताया कि लगाता नस्कलियों के गड़ में सिविक एक्शन प्लान के तहत नस्कलियों के परीजनों को लूट हत्या जैसे कांड़ों का उन्जाम दे चुका है जाड़कन सरकार द्वारा इसके उपर 15 लाख रुपे का एनाम घोशित किया गया था प्रात दर्पन नियूस के लिए गया से रमेश कुमार की रिपोर्ट जो नक्सली संगठन में रहते हुए इनके द्वारा जो कारे था वो सुरक्षाबलों के ब्रुद और जो प्रकार कारे थे वो किये जा रहा थे और लगातार इस संब्द में पुलिस के द्वारा सुरक्षाबलों के द्वारा प्लेलिप मिलिट्री पोर्सेस के द्वारा पुलिस और प्राप्वास नीती है उसके तहद इनका अंत्रापन कराया है और उपर अभी तक जौजानकारी प्राप्त हुई है गया और और अरंगाबाद जिले में पुल 21 मामले अभी तक की जानकारी प्राप्त हुई है और जहारखंड में भी कई सारे मामले इनके उपर दर्ज हैं और बिहार राजे के भी अनिजिलों से हम लोग इसको अपरादी की तिहा से इसको पता कर रहे हैं इस जो जो चकरबंदा की जो पहारी है जो कि गया और पुलती चत्रा और पलामू जिले में है उसमें जो सुरक्षा बलों के द्वारा लगतार जो अभ्यान चलाया जा रहा है और फॉर्वर्ड ऑपरेटिंग बेसे जो बनाए गये हैं या कैम्प जो बनाए गये हैं उसके माध्यम से इस छेत्र में काफी हमें जो नक्सलबाद समस्य है उसको रियंद्रन करने में काफी सयोग मिला है काफी उसमें सफलता है हासिल हुई है और इसी प्रकार से लगातारागी कर रहे हैं इनके साथ जो है कुछ संपर्द स्थाबित करने का भी हमने प्रयास किया था कि अगर कोई भी आदमी अपना जो कारी किया हुआ हु जरू इसको मौका देना चाहिए उस संब्द में बादचीत हुई तो यह तयार हुए वहां के संगठन से यह परेशान थे अपने परिवार के साथ अपने बच्चों के साथ नई जीवन जीना चाहते थे तो उसमें हम लोगों ने उनको मदद करने का प्रयास किया है और जो जो सरकार की तरफ से जो पुनर्वास योजना है उसका डिटेल्स हम आप लोगों को दे देंगे उसमें कई सारी चीज़ें हैं तो वह सारी शुर्धायम इसको दी जाए इसके आज समर्सन से अधर जो इलाके हैं से नक्सल्परवादी लाके इसमें क्या प्रिवर्सन को है कि मैं करूंगा प्रया मुझे उम्मीर है यह अगर आववान करेगा तो हो सकता है कुछ और लोग हमारे सम्मुकाय मुख्यजारा से जुड़े तो अब नक्सली कहां खड़े हैं कितना मतलब आप लोग क्या आकलन है ने आकलन यह है कि कुछ जो पूराने नक्सली बचे ह अब हमारे एलाके में है यह या यह चुपा के रखे हुए उभी हमारे सामने हेलो तो काफी उनका मनौबल तूटा है और काफी गिरा गुजह झाल